किसी किसी को गोभी के सब्ज़ी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। अगर आपने एक बार इस तरीके से बना लिया ना तो जिसको नहीं भी पसंद होगा ना, वो भी वो सब्ज़ी मांग मांग करके खाएँगे। नमस्ते दोस्तों, welcome to cook with Indian taste. मैं हूँ बेबी। तो चलो आज का रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिया है 500 ग्राम गोभी। तो ये ताज़ी वाला गोभी है और आजकल गोभी बहुत अच्छे आ रहे हैं क्योंकि ठंड का मौसम आने लग गई है। तो इस टाइम में ना गोभी या कोई भी हरी सब्जियाँ बनाओ तो अच्छे भी लगते हैं और सीजन का भी है और इसमें कीड़े मकोड़े नहीं होते हैं। तो फिर भी एक बार चेक करना तो बनता है ना। तो पहले हम गोभी को ना मोटे मोटे पीस में कट कर लेंगे और इसका बीच का जो डंडिया है ना उसे काट करके निकाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे पानी गरम किया था, उसमें डाला है थोड़ा नमक और इसमें ना गोभी डाल देंगे। तो मैं पानी को ना थोड़ा ज़्यादा ही गर्म कर कर दी थी। तो इसका क्या करेंगे ना, मिक्स करके और इसे दो पानी से धो लेंगे। ऐसा करने से ना जिसको गोभी पसंद नहीं होता ना, जैसे कि इसका ना स्मेल पसंद नहीं होता है ना, इसमें जो अच्छी सी खुशबू आती है तो वो निकल जाती है। फिर उसे पता ही नहीं चलता कि वो गोभी खा रहे हैं कि क्या खा रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, पहले तो हमने गोभी को छन्नी पे रख दिया था पाँच सात मिनट के लिए कि जो एक्स्ट्रा पानी था ना वो निकल गया है। तो यहाँ पे मैं ली हूँ मिनी चॉपर। मिनी चॉपर में ना गोभी को चॉप कर लेंगे बारीक। अगर आपके पास ये नहीं है तो घिया कस से भी घिस सकते हैं, उससे भी हो जाता है। तो देखिए हमने गोभी को अच्छे से चॉप करके तैयार कर लिया है, उसे साइड में रख दिया। यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को पहले मैं बारीक कट कर लूँगी और बीच का जो बीज था ना उसे मैंने निकाल दिया है। तो छोटे-छोटे पीस में शिमला मिर्च को यहाँ पे मैं कट कर लूँगी। तो अगर आपके पास शिमला मिर्च नहीं है तो आगे भी मैं बताऊंगी, इस शिमला मिर्च की जगह कुछ और भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे पीस में ना मैं दोनों शिमला मिर्च को कट करके रख लूँगी। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से सब्ज़ी बनाते हैं ना तो बहुत टेस्टी भी लगता है और इस सब्ज़ी को सूखा भी बना सकते हैं या फिर रस वाला बना सकते हैं। तो इसे रोटी या फिर चावल के भी साथ खा सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे शिमला मिर्च तो काट लिया है, यहाँ पे ली है तीन से चार हरी मिर्च। ये मिर्च ना इतना तीखा नहीं है क्योंकि अभी ना इतना तीखा वाला मिर्च नहीं आ रहे हैं, तो इसीलिए मैं थोड़ा ज़्यादा मिर्च ली हूँ। मिर्च को भी मैं ऐसे रफली कट कर लेती हूँ। और यहाँ पे ली हूँ एक इंच के टुकड़ा अदरक। तो अदरक को ना हम छील लेंगे।
और फिर हम छोटे पीस में अदरक को कट कर लेंगे। तो जब भी हम अदरक डालते हैं ना तो अदरक को छील करके डालना चाहिए, क्योंकि अदरक को ना तेजाब में धोया जाता है। मैं यहाँ पे ली हूँ एक खलबट्टा, इसमें डाली हूँ अदरक, हरी मिर्च, आठ से दस दाना काली मिर्च और एक चम्मच जीरा। इन सबको ना इसमें खलबट्टे में ना कूट लेंगे। तो इस तरीके से जब हम कूट के डालेंगे ना सब्ज़ी में तो सब्ज़ी और भी टेस्टी बनती है। तो देखिए ये ना इस तरीके से कड़स हो गया है। मैं इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेती हूँ। और यहाँ पे ली हूँ लगभग तीन से चार या फिर पाँच टमाटर। तो ये हाइब्रिड टमाटर है, तो इसीलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ली हूँ। तो टमाटर को भी हम छोटे छोटे पीस में कट कर लेते हैं, इतना भी छोटा नहीं काटना है, बस रफली मैं कट कर लेती हूँ। तो इस टमाटर में ना बीज कम होते हैं और ये खट्टा भी कम होता है। तो कोई भी सब्ज़ी में ना ये थोड़ा ज़्यादा डलता है तो उसकी वजह से ना ग्रेवी गाढ़ी बनती है। तो टमाटर कट के तैयार हो गया। यहाँ पे ली हूँ मैं ये जो क्रश करा था ना अदरक और हरी मिर्च, वो डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे। मैंने हींग डाला थोड़ा सा और जितना नमक लगेगा उतना नमक डाल दिया और थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल देंगे। अब इसमें दो से तीन चम्मच बेसन डाल देंगे और बिना पानी डाले इसे मिक्स करेंगे। तो जो हमने खलबट्टे में कूटा था ना जीरा, काली मिर्च, हरी मिर्च, तो उसके जगह पे आप लहसुन भी ले सकते हैं। तो इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, पानी एक बूंद भी नहीं डालना है। और इसे देखिए इस तरीके से बांध करके देख लेंगे। तो ये बंध रहा है तो ठीक है, फिर भी हम क्या करेंगे ना इसे अभी 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट देंगे। नमक जो डाला है ना, नमक के वजह से गोभी में से पानी छोड़ेगा, तो इसीलिए अभी हम 10 से 15 मिनट के लिए इसे मिक्स करके छोड़ देते हैं ढक के। और आगे के तैयारी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं ली हूँ एक कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब तेल। तेल को हमने गरम कर लिया, इसमें डालेंगे जीरा आधा चम्मच, कसूरी मेथी थोड़ा सा। इससे ना सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हम बेसन यूज कर रहे हैं सब्ज़ी में तो हींग डालना ज़रूरी है, इससे ना पाचन शक्ति हमारी अच्छी होती है। तो एक पिंच जितना हींग डाल दिया और वो जो खलबट्टे में कूट के रखा था ना वो एक चम्मच बचा लिया था तो वो डाल दिया। अगर आपने नहीं बचाया है तो कोई बात नहीं, इसके जगह ऊपर से डाल सकते हैं।
अगर आप यहाँ पे लहसुन प्याज यूज करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे प्याज नहीं यूज कर रही हूँ ना, तो इसीलिए मैंने दो शिमला मिर्च ली है। तो आप यहाँ पे तीन से चार प्याज ले सकते हैं और चार से पाँच गांठ लहसुन ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच सौंफ, दो लौंग और तीन से चार इलायची, सॉरी तीन से चार लौंग और दो इलायची। इन सबको डाल करके ना शिमला मिर्च को थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। तो अगर आप प्याज डालना चाहते हैं तो प्याज को ना सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेना। तो देखिए थोड़ा सा ना हमारा शिमला मिर्च पक गया, तो इसमें मैं डाल देती हूँ टमाटर। सारे के सारे टमाटर डाल देंगे। टमाटर जल्दी से गल जाए तो इसमें डालेंगे नमक। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ खरबूजे का बीज। आप इस जगह पे सफ़ेद तिल या फिर आठ से दस काजू भी डाल सकते हैं। तो सफ़ेद तिल डालेंगे तो दो चम्मच डाल देना। मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब खरबूजे के बीज डाली हूँ। इसे मिक्स करेंगे और टमाटर को ना दो से तीन मिनट तक तेज़ आंच पे पका लेंगे ढक्कन बंद करके। तो टमाटर ना थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, इसका पानी जल जाएगा। इसमें डालेंगे दो कप के करीब पानी और मिक्स करके इसे ढक्कन बंद करके छोड़ देते हैं लगभग 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए। तब तक मैं यहाँ पे ली हूँ दूसरी कढ़ाई और इसमें डाला है रिफाइंड ऑयल और उसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे ना गोभी को जो 10-15 मिनट के लिए छोड़ा था ना, नमक के वजह से उसमें थोड़ा सा पानी आ गया है तो वो गीला लग रहा था, इसीलिए हमने रेस्ट पर भी दिया था। तो एक से डेढ़ चम्मच बेसन और मिक्स किया है और फिर इस तरीके से बांध के देख लेंगे कि छोटा-छोटा बॉल बन रहा है ना तो ठीक है, नहीं तो और ऊपर से आप बेसन मिला सकते हैं, पर कम से कम बेसन मिलाना। और तेल को पहले हम गरम कर लेंगे, फिर थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। मध्यम गरम तेल में इस kofte को हम फ्राई करेंगे। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ gobhi ke kofte, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए इसे ना मध्यम आंच पर फ्राई करना है। पहले तो जब हम डालेंगे ना kofte, आंच को थोड़ा तेज़ ही रखना है। और सबसे पहले एक बाउल डाल करके देख लेना कहीं वो टूट फूट तो नहीं रहा है। जब अच्छे से फ्राई हो रहा हो तो ही डालना, और डालने के बाद आंच को कम कर देना और मध्यम से थोड़ा लो आंच करके इसे पकने देना। पाँच से छः मिनट लगेगा पकने में। जल्दीबाजी करेंगे ना तो बीच से कच्चा रह जाता है। तो बस ये kofta हमारा फ्राई हो गया है, इसे हम साइड में रखेंगे। और ये जो मसाला पकने के लिए रखा था ना, तो ये पक गया है। तो इसे क्या करेंगे हम मिक्सी के जार में डाल करके इसका हम बारीक पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे।
तो मसाला हमने पीस के तैयार कर लिया है। सेम कढ़ाई में डाला है एक चम्मच तेल, उसमें डाला है हल्दी पाउडर, धनिया का पाउडर और गरम मसाला पाउडर। आप यहाँ पे जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। तो बस इसे ना गुनगुना तेल में इसे हम पहले मसाला को भून लेंगे। तेल को गर्म करके ठंडा करके फिर ही मसाला डालेंगे, नहीं तो मसाला ना जल जाते हैं, फिर सब्ज़ी का टेस्ट भी ख़राब हो जाता है। तो वो जो पिसा हुआ मसाला था ना, टमाटर, शिमला मिर्च, वो डाल दिया और इसमें डालेंगे दो कप गर्म पानी। गर्म पानी ही डालना है इस टाइम सब्ज़ी में, नहीं तो ना सब्ज़ी का टेस्ट बिगड़ जाता है। तो मैं यहाँ पे एक मिर्च को और थोड़ा सा हरा धनिया के पत्तियाँ कट कर रही हूँ। तो इसे ना हम एंड में ऐड करेंगे। तो सबसे पहले जो kofte हैं ना, kofte को ग्रेवी में डालेंगे। तो पानी तो उबला हुआ था ही, तो ग्रेवी में उबाल आ गया है। तो इसमें डाल देंगे इस kofte को। और kofta डालने के बाद ना तीन से चार मिनट ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो वो ना टूट फूट जाएगा, ज़्यादा पक जाएगा। तो तो वो जैसे उबाल आते हैं तब तक मैं यहाँ पे ली हूँ तीन से चार चम्मच, बड़े चम्मच घर की मलाई और इसे फेंट लेंगे। फेंटने के बाद इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास घर की मलाई नहीं है तो क्रीम डाल सकते हैं या फिर फ्रेश दही भी मिक्स करके डाल सकते हैं। और इसे डालने के बाद दो से तीन मिनट तक पकाया। बस ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। इसमें डालेंगे हरी मिर्च और हरा धनिया के पत्तियाँ। और अभी जो ग्रेवी आपको पतला दिख रहा है ना, ये ग्रेवी बहुत ठीक हो जाएगा क्योंकि kofte हमारे जो है जूस पिएंगे तो ये ना ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगा। तो इतना गाढ़ी ही ग्रेवी रखना है, मतलब पतला रखना है। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो ये ठीक हो जाएगा। आज की ये kofta की वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।